Hello and welcome to Pathfinder. तो दोस्तों अगर आप देखें तो एक रिसेंटली एक आर्टिकल आई है, एक बहुत फेमस जर्नल है दी नेचर नाम का। तो उसमें जो आर्टिकल आई है उसके मुताबिक जो Invasive Alien Species हैं उनकी जो क्यूमुलेटिव इकोनॉमिक लॉस उनके वजह से हुई है वो निकल कर आती है 1.3 Trillion डॉलर्स पर। तो यानी कि जो Invasive Alien Species हैं वो अब तक ग्लोबल इकोनॉमी को 1.3 Trillion डॉलर का नुकसान पहुंचा चुके हैं, and that is cumulative loss from 1970 to 2017। तो एक ट्रिलियन से ज़्यादा नुकसान आप समझ सकते हैं, बहुत बड़ा नंबर है ये। ये आप समझ सकते हैं लगभग ऑस्ट्रेलिया की इकॉनमी के बराबर है। ऑस्ट्रेलिया की इकॉनमी भी मोर और लेस उतनी ही 1.3 1.4 Trillion डॉलर्स की है। तो लगभग उस इकॉनमी जितना नुकसान सिर्फ और सिर्फ Invasive Alien Species के द्वारा हो चुकी है। ये नंबर इतनी बड़ी है कि यदि आप सौ डॉलर के नोट यूएस में हंड्रेड डॉलर बिल कहेंगे तो हंड्रेड डॉलर नोट को अगर आप गड्डी बनाएं इस तरीके से पाइल अप करें तो इसकी जो हाइट होगी इस गड्डी की वो स्पेस स्टेशन से जो कि 400 किलोमीटर की हाइट पे उड़ती है उससे ढाई गुना और ऊंची एक बिल्डिंग सी बन जाएगी इस गड्डी से, तो करीबन 1015 किलोमीटर हाइट की। तो ये बहुत बड़ा नंबर है। तो आप सोच सकते हैं इतना ज़्यादा इकोनॉमिक लॉस कुछ Invasive Alien Species के द्वारा हो रहा है। तो आज की वीडियो में हम यही जानने वाले हैं कौन है वो invasive alien species and invasive alien species हैं क्या और कौन-कौन से वो स्पीशीज हैं, क्या आपने उनमें से कितने एलियन स्पीशीज को आपने देखा है अब तक। तो आज की क्लास उसी को फोकस करने वाले हैं। तो दोस्तों अंत तक देखिए एंड पसंद आए तो लाइक करना ना भूलें। तो दोस्तों अगर आप Unacademy देखें तो इंडिया का लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म है। यहाँ पे इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स हमारे साथ जुड़े हुए हैं। जो दोस्त मुझसे पहली बार जुड़ रहे हैं उनके लिए मेरा नाम kinjal choudhary है। मैंने बहुत सारी Unacademy में फ्री स्पेशल क्लास बनाई है, सारी आपको अवेलेबल है। तो दोस्तों Unacademy UPSC CSE ultimate surprise है जिसमें 20 बुक्स आपको कॉम्प्लीमेंट्री मिलेंगे अगर आप Unacademy की सब्सक्रिप्शन एक साल या उससे अधिक की लेते हैं। एंड ये ऑफर सिर्फ 14 अप्रैल तक वैलिड है। इसके सिवा UPSC CSE mega subscription offer है, तो यदि आप अभी सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको एक साल की सब्सक्रिप्शन या दो साल की सब्सक्रिप्शन तो आपको एक्सटेंडेड 3 महीने की सब्सक्रिप्शन मिलेगी, यानी कि एक साल की सब्सक्रिप्शन में आपकी सब्सक्रिप्शन लास्ट करेगी टिल प्रीलिम्स 2022, दो साल की सब्सक्रिप्शन लास्ट करेगी टिल प्रीलिम्स 2023। तो इसके सिवा दोस्तों अगर आप देखें तो Unacademy सब्सक्रिप्शन प्लस और आइकनिक दो प्रकार के कोर्सेज में अवेलेबल है। प्लस और आइकनिक दोनों है। दोनों में अगर आप देखें तो जब भी ज्वाइन करें यूज द कोड KC10, इससे आपको 10% ऑफ भी मिलेगा। इसके सिवा दोस्तों इसके सिवा दोस्तों आपको मैं बता दूं, अगर UPSC CSE ऑप्शनल सब्सक्रिप्शन भी है एंड उसमें भी आप अगर देखें तो KC10 कोड का इस्तेमाल करें, इस्तेमाल करने पे आपको 10% ऑफ मिलेगी। एक साल की कॉस्ट चौबीस हज़ार सात सौ पच्चीस, सात सौ पचास रुपये हो जाएगी। इसके सिवा जीएस एंड ऑप्शनल दोनों की कॉम्बो भी अवेलेबल है, ये भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। KC10 कोड जिसमें दो साल की कॉस्ट 99,680 रुपीज़ हो जाती है। इसके सिवा दोस्तों बहुत सारी फ्री Test Series चल रही है, तो इनको ज़रूर ज्वाइन करें। एंड नए बैचेस स्टार्ट हो चुके हैं 7 अप्रैल से, तो इनका पार्ट बने और Unacademy Combat में भी रजिस्टर करना ना भूलें। तो दोस्तों Invasive Alien Species हैं क्या, ये सबसे पहले इसको जान लेते हैं, तो ही तो हम समझेंगे वो कौन से स्पीशीज हैं जो कि इतना ज़्यादा इकोनॉमिक लॉस हमें दुनिया को करवा रहे हैं। तो Invasive Alien Species अगर आप देखें, ये वो स्पीशीज हैं जो कि किसी प्लेस में बाहर से लाए जाते हैं। तो ये वो स्पीशीज है जो कि कहीं इंट्रोड्यूस करवाए जा रहे हो, जो कि आउटसाइड उनका नेचुरल रेंज है। तो वो जिस बायो जिस इकोसिस्टम में इंट्रोड्यूस करवाए जा रहे हैं उस इकोसिस्टम को नेगेटिवली इंपैक्ट कर सकते हैं। जैसे कि आप देखो तो ऑस्ट्रेलिया में क्या किया गया था, तो वहां पे, अ, जो ग्रासलैंड्स हैं उनमें खरगोश को खरगोश को लाया गया। तो Invasive Alien Species वहां पे कौन हुए, खरगोश हुए, हेयर, रैबिट वो हुए। तो उन लोगों ने क्या किया, कुछ ही दिन में सारे के सारे ग्रासलैंड्स को खाने लगे। क्यों? क्योंकि उनका कोई नेचुरल प्रेडेटर नहीं था। तो इस वजह से उनकी मात्रा अनचेक्ड हुई, तो वो बढ़ते गए बढ़ते गए और उन लोगों ने पूरा का पूरा ग्रासलैंड नुकसान उसको पहुंचा दिया। तो दोस्तों उसी कहानी को देखें तो Invasive Alien Species की बहुत सारी इंपैक्ट होती है। इसके सिवा ह्यूमन हेल्थ पे भी होती है, लाइवलीहुड्स पे भी होती है, फूड सिक्योरिटी पे भी होती है। जैसे कई इलाकों में चूहों को ले आया गए हैं, चूहे पहुंच गए हैं जहां पर चूहे कभी नहीं थे, तो वहां पे वो जो ग्रेन्स हैं उसको क्या कर रहे हैं, उसको धीरे धीरे खत्म करते जा रहे हैं। वैसे ही आप ह्यूमन हेल्थ पे देखें तो कुछ जगह पे इस प्रकार के मच्छर हैं जो कि बाहर से आए हैं, जो कि चिकनगुनिया उन इलाकों में भी पहुंचा रहे हैं। तो इन सब के बारे में हम जानेंगे। तो कुछ Invasive Alien Species है जो कि आप सबने देखे ही होंगे। ऐसा हो नहीं सकता कि आपने अपने इर्द गिर्द में कोई पॉन्ड देखा हो, कोई तालाब देखा हो, उसमें ये वाला पौधा ना देखा हो। क्या नाम है ये? वाटर हायासिंथ। क्या इसको हिंदी में कहते हैं जलकुंभी, तो आपने देखा ही होगा। आसपास की वाटर बॉडीज इस प्रकार से, स्पेशली जो पोल्यूटेड वाटर बॉडीज है जहां पे यूट्रोफिकेशन हो रही है, वो इस प्रकार से वाटर हायासिंथ से कवर्ड है। इसके सिवा ये देखिए लैंटाना, तो ये लैंड वाटर हायासिंथ अगर आप देखें तो साउथ अमेरिका से अमेजन रेन फॉरेस्ट से आया है। उसी साउथ अमेरिका से और एक प्लांट आई है जो कि लैंटाना है। तो ये आपने शायद बहुत ज्यादा चांसेस हैं आपने अपने आसपास ये वाला पौधा एटलीस्ट ये फूल देखा होगा। तो दिस इज लैंटाना। तो लैंटाना अगर आप देखें तो ये भी साउथ अमेरिका से आई है, और साउथ अमेरिका से आने के बाद आज आप देखो ये पूरे के पूरे इतने इलाके को कॉलोनाइज करती जा रही है, यहाँ पे इन्वेड करती जा रही है। इंडिया में जंगल की बात की जाए तो स्पेशली जो ईस्टर्न पार्ट है इंडिया का, वेस्टर्न घाट्स वाला भी रीजन है, उस रीजन में लैंटाना का इन्वेजन बहुत हाई है।
तो रिसेंट स्टडी जो थी उसने कहा था जर्नल नेचर पे पब्लिश हुई है एंड उसके मुताबिक 1.3 Trillion डॉलर्स का लॉस हुआ है क्यूमुलेटिवली 1970 से लेके अब तक। तो इसकी कॉस्ट सालाना होती है करीबन 27 बिलियन डॉलर पर ईयर। तो ये जो प्राइस इतनी ज्यादा जो प्राइस टैग का टर्म इसने यूज किया है जर्नल नेचर ने, तो ये अगर आप कॉस्ट देखें, ये जो कॉस्ट है मेजरली कहां से आ रही है, तो ये 1.3 Trillion डॉलर को अगर आप तोड़ेंगे तो most of the 1.3 trillion dollar comes from the damage to the ecosystems, जो इकोसिस्टम को नुकसान हुई है उससे, और दूसरा क्रॉप्स एंड फिशरीज को जो नुकसान हो रही है इन invasive alien species से, उससे 1.3 Trillion डॉलर्स का नुकसान ओवरऑल हुआ है। तो अगर आप देखें तो मेन खर्चा किसमें होता है, तो अगर आप देखो तो जो नुकसान हो चुका है उसको क्लीन अप करने में करीबन करीब 892 बिलियन डॉलर का खर्चा है, जो कि अगर invasive alien species आ रहे हैं उसको आते टाइम ही आप चेक कर दो तो वो खर्चा सिर्फ 66 बिलियन है, यानी कि आप 13 गुना ज्यादा खर्चा करते हो यदि invasive alien species को टाइमली चेक ना करो, टाइमली ना रोको तो। तो आइए एक एक करके लिस्ट खोलते हैं और देखते जाते हैं कौन है टॉप 5। तो आपको वैसे 10 बताऊंगा मैं। तो चलिए पहले नंबर पे आते हैं वो invasive alien species जिसने सबसे ज्यादा तबाही मचाई है, वो है एडीस मॉस्किटोज। 150 बिलियन, लगभग 150 billion, to be precise 149 billion dollar का invasive alien species इसने नुकसान पहुंचाया है। कैसे? हेल्थ केयर का खर्चा बढ़ाया है। क्या कराता है? तो Aedes mosquito, Zika, chikungunya, yellow fever, dengue, dengue, dengue जो भी बोलना है बोल सकते हैं, अलग अलग जगह अलग अलग बातें, तो डेंगू भी यही फैलाता है। तो ये एडीस मॉस्किटो दो प्रकार के हैं, एडीस इजिप्टी है और एक एशियन टाइगर मॉस्किटो है, एल्बोपिक्टस, एडीस एल्बोपिक्टस। तो अगर आप एशियन टाइगर मॉस्किटो देखें तो यूनाइटेड स्टेट्स में टायर्स में जो यूज टायर्स होते हैं उनकी एक्सपोर्ट हुआ करती थी एशिया से अमेरिका में, तो यूज टायर्स जो थे उसी में बैठ के आ गए थे, ये टायर्स में बैठ के आए हैं एडीस मॉस्किटो। तो शिप्स के साइड में जो टायर्स रहते हैं, शिप्स में जो बफ, जो उनको शॉक एब्जॉर्बर्स का काम करते हैं, उसमें कहीं पे टायर्स वगैरह में जो पानी जमा थी उसमें बैठे रहते थे और उसी से ये ट्रांसपोर्ट करके यूएस आ गए लगभग 1980s के आसपास। इसके सिवा आप देखें तो ये जो नेटिव एशिया के थे, और अब अगर आप देखें तो ये सिर्फ अमेरिका नहीं, Europe, South America, Africa, Australia, हर जगह आ चुके हैं। वहीं यदि आप एडीस इजिप्टी देखें जो येलो फीवर मॉस्किटो है, ये सब सहारन अफ्रीका में पाई जाती है और ये दुनिया भर में कुछ ऐसे ही शिप्स के माध्यम से अलग-अलग जगह पहुंच चुकी है।
तो नेक्स्ट अगर आप देखें नंबर टू पे है रैट। तो ये करीबन 67 बिलियन डॉलर का नुकसान पहुंचाता है। तो ये रोडेंट अगर आप देखें तो सेम कहानी जो मॉस्किटो ने अभी किया है, रैट 3000 साल से ह्यूमंस के साथ उनके बोट में बैठ के उनके साथ अलग-अलग जगह पहुँच जा रहे हैं। तो इंसान जहां जहां गया साथ में जहाज गए, जहाज में खाने का सामान था, खाने का सामान था तो उसे किसने खाया, रैट्स भी उसके साथ पहुँच गए। तो ये दुनिया भर में पहुँचे हैं, हर जगह मोर और लेस सारे कॉन्टिनेंट्स को इन लोगों ने ऑक्यूपाई कर लिया है। तो रैट्स अगर आप देखें तो इन्होंने कई स्पीशीज को एक्सटिंक्ट करवाया है। तो नंबर बताएँ तो लगभग हजार से भी ज्यादा स्पीशीज सिर्फ और सिर्फ एक पैसिफिक रैट ने करवाया है। सिर्फ एक पैसिफिक रैट ने अकेले हजार से ज्यादा प्रकार की बर्ड्स को एक्सटिंक्ट कराया है। रैट क्या करते हैं, उनका खाना खा जाते हैं, इसके सिवा जहाँ रहते हैं वहाँ बायोडाइवर्सिटी लॉस कराते हैं, क्रॉप्स को डैमेज करते हैं, प्रॉपर्टी डिस्ट्रॉय करते हैं, और इतना ही नहीं बीमारी like bubonic plague, diseases like bubonic plague भी फैलाते हैं। तीसरा दोस्तों आता है कैट। तो कैट की जो एस्टिमेट की जाती है नुकसान की वह है 50 बिलियन से भी ज्यादा, 52 बिलियन। तो कैट्स जो थी वो native Middle East and Europe की थी, एंड लेकिन आज जहां जहां इंसान गए साथ में बिल्ली भी लेते गए, तो क्या हो गया, तो कैट्स आज काफी जगह पे, ऐसा कोई कॉन्टिनेंट नहीं है जहां इंसान हो वहां पे कैट ना हो। अंटार्कटिका कह सकते हैं रिसर्च पर्पसेस के लिए इंसान रहते हैं तो वहां पे कैट नहीं, अदरवाइज हर जगह कैट आपको पाए जाएँगे। तो ऐसा एस्टिमेट है कुछ कि अकेली बिल्लियाँ यूनाइटेड स्टेट्स में हर साल एक बिलियन से ज्यादा पंछियों का शिकार करती हैं। तो जो कैट्स का नुकसान ज्यादा जो एस्टिमेट किया जा गया है 52 बिलियन से भी ज्यादा, ये मेजरली जो खर्चा होता है बर्ड वॉचिंग में एंड लोग जो बर्ड्स हंट करते हैं उसके, उससे जो इकोनॉमिक एक्टिविटी जनरेट हो रही है वो बर्ड्स होने से रोक रही है। तो ये स्पेशली डक्स, फीजेंट्स, इन सब की काफ़ी शिकार भी की जाती है, तो अगर बिल्ली उन्हें खा जाएगी तो वो कर नहीं पाएँगे। इसके सिवा जो लॉस हो रहा है बर्ड वॉचिंग में, उनको बचाने में, तो वो सब कुछ मेजर खर्चा का एस्टिमेट करके 52 बिलियन बन रहे हैं। नंबर फोर है दोस्तों टर्माइट्स। टर्माइट्स अगर आप देखें तो 19 बिलियन का खर्चा करते हैं, तो टर्माइट्स आपको मालूम ही है। तो ये क्या कर रहे हैं, तो टर्माइट्स अगर देखें तो नेटिव टू ईस्ट एशिया है और ये दुनिया भर में ट्रेड के माध्यम से फैले हैं। जहाँ भी सेल्यूलोज होगा, मॉइस्चर होगा, वहाँ पे टर्माइट बढ़िया एंजॉय करेगी, रहेगी। तो आज दुनिया भर में टर्माइट्स पहुँच गए हैं और ये क्या कर रहे हैं, बिल्डिंग में जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो मेजरली इंपैक्टेड हो रही है इनसे और इंफ्रास्ट्रक्चर कमजोर होके गिर जा रही है। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, तो पाँचवें नंबर पे आती है फायर एंट्स। इसकी भी लगभग जो एस्टिमेट है 17 बिलियन है। तो ये साउथ अमेरिका की चींटियाँ हुआ करती थी, लाल चींटी, एंड 1930s में यूएस से अलग-अलग जगह पहुंचनी शुरू हो गई, by boats, by ship, Australia, New Zealand, China, Caribbean, हर जगह पहुँच गई। एंड अगर आप देखें फायर एंट्स, तो ये जो ग्रेजिंग लैंड है उसको खत-, उसको इसमें जो ग्रेजिंग के लिए जो, जो ग्रेजिंग लैंड है उसमें लाइव स्टॉक्स के साथ कंपीट करती है उस रिसोर्सेज के लिए।
साथ साथ आप देखें तो जो एनिमल्स हैं उनको काटती भी है और ह्यूमंस को भी नुकसान पहुंचाती है। तो इस प्रकार से ये 17 बिलियन का एस्टिमेट किया गया है। पांचवा दोस्तों फायर एंट्स के बाद आती है छठे नंबर पे, आप देखें तो ये स्नेक है। एंड अगर आप देखें तो ये ऑस्ट्रेलिया इंडोनेशिया की है, इसका नाम है ब्राउन ट्री स्नेक। तो ये जो ब्राउन ट्री स्नेक है ये ऑस्ट्रेलिया इंडोनेशिया में पाई जाती है। और ये अगर आप देखें तो native birds and lizards of Guam को अकेले खा के खत्म कर चुकी है। तो फायर एंट्स नहीं, this is number six and this is this is आप देखो तो ब्राउन ट्री स्नेक। यहाँ पे मैं लिख देता हूं, इससे पहले आपको कंफ्यूजन हो। तो this is brown tree snake and ये किस लिए इतनी लोगों में फेमस हो चुकी है, क्योंकि इसने अकेले गुआम के बर्ड्स एंड लिजर्ड को खाया है। तो कहाँ की है ये स्पीशीज? तो आप देखो तो ऑस्ट्रेलिया इंडोनेशिया इस वाले रीजन में पाई जाती है, यहाँ की नेटिव है। लेकिन ये बोट्स में कहाँ पहुंच चुकी है? यहाँ पे एक छोटा सा आइलैंड है गुआम, तो उस गुआम के आइलैंड में पहुंच चुकी है। करीबन करीब आप समझो तो इंडोनेशिया से फर्दर ईस्ट चले जाओ तो वहां पर आपको दिखेगी गुआम आइलैंड, और उसमें जितने भी बर्ड्स लिजर्ड्स हैं उसको खा चुकी है। इसके सिवा ये जो पावर आउटेज के लिए भी रिस्पॉन्सिबल है, जो इलेक्ट्रिकल इंस्टॉलेशन है उसमें घुस जाती है और पावर आउटेज करा देती है। इसके सिवा लोगों को अलग ये सांप डराता है उनके घर में घुस के। तो ब्राउन ट्री स्नेक नंबर सिक्स पे है, 15 बिलियन इसका एस्टिमेट हो चुका है। इसके सिवा बाकी इन्वेसिव स्पीशीज आप देखें तो और भी है। नंबर सात पे आता है मैक्सिकन कॉटन बॉल वीविल्स, फिर आता है जिप्सी मॉथ, फिर आप देखो तो Africanized bees and finally new world screw worms. तो इनका एक कॉज भी यहां पर दे दिया गया है। तो ये आप फाइनल चार्ट देख सकते हैं। इसके सिवा अगर आप कॉन्टिनेंट में जो डिस्ट्रीब्यूशन देखो, कंट्री वाइड डिस्ट्रीब्यूशन देखो, तो जो सबसे ज्यादा एस्टिमेट्स आता है खर्चा का वो अगर आप देखो तो यूएस है। उसके बाद इंडिया भी बहुत ज्यादा, इंडिया भी बहुत ज्यादा पीड़ित है इन invasive alien species से। फिर साउथ अमेरिका भी है और ऑस्ट्रेलिया वगैरह में भी जो इकोनॉमिक कॉस्ट है पर कंट्री बहुत ज्यादा है। तो इकोनॉमिक कॉस्ट बहुत ज्यादा है, कॉस्ट इन मिलियंस टर्म्स बहुत ज्यादा है, पर कंट्री बहुत ज्यादा है। तो ये सारे कुछ मेजर चार्ट्स हैं जो आपको याद रखना है। North America, South Asia, Australia, ये सारे बहुत वर्स्ट इंपैक्टेड हैं इस इन Invasive Alien Species से। इसके सिवा नॉर्थ यूरोप भी वैसे ही है। वैसे ही 2019 में आप देखो तो आईपीबीएस ने एक रिपोर्ट निकाला था जिसके मुताबिक 1970 से लेके अब तक 70% से भी ज्यादा इन्वेसिव स्पीशीज में इंक्रीज देखने मिली है। तो जो 21 कंट्री उन्होंने पढ़ी उसमें तो एक रैंडम, रैंडम नहीं रादर एक रफ एस्टिमेट मिला कि भाई Invasive Alien Species की मात्रा बहुत ज़्यादा तेजी से बढ़ रही है।
तो जैसे जैसे ग्लोबलाइजेशन का जमाना हो गया, इंटरनेशनल ट्रेड बढ़ते जा रही है, उस वजह से और भी ज्यादा नए नए स्पीशीज अलग अलग जगह इंट्रोड्यूस तो होते रहेंगे, ये चलता रहेगा। तो बहुत जरूरी है आप क्या कर लें, अर्ली डिटेक्शन करें, याद करें अर्ली डिटेक्ट करेंगे तो आपके पास पहले से ही डेटा रहेगा, तो आप प्रिवेंट कर पाओगे उसको फैलने से। अगर टाइमली प्रिवेंट कर लिया तो जो काम अभी दस रुपए में होगा कल को वही काम डेढ़ सौ रुपए में होगा, यानी आपने देखा था लगभग थर्टीन टाइम से भी ज्यादा खर्चा हो रहा है। तो इसलिए अगर आप अभी डिटेक्ट करोगे तो बाद में कम कीमत पे, कम लागत पे उसको आज हम फर्दर फैलने से रोक सकते हैं। तो ये रिपोर्ट का यही पर्पस था कि लोगों में एक अवेयरनेस आए एंड invasive alien species को ज़्यादा सीरियसली लोग ध्यान से लें। तो अगर आप देखें दोस्तों pathfinder test series Monday to Saturday हर दिन हो रही है, तो इसका जरूर पार्ट बने, KC10 कोड से इसको अनलॉक करें। बाकी जब भी Unacademy आए use the code KC10 for best mentorship and direct hand holding. तो thank you so much for joining, have a great day and don't forget to like, share and subscribe. Thank you so much.